पिछले एक दो दिन से हम लोग देख रहे हैं, अमित शाह जी ने दिल्ली के स्कूलों के बारे में और दिल्ली की शिक्षा व्यवस्था के बारे में काफ़ी गलत सलत बोला है। हम हमेशा से इस पक्ष में रहे हैं कि शिक्षा राजनीति का हिस्सा बननी चाहिए। वोट इस बात पे पड़ने चाहिए कि आपने स्कूल अच्छे कराए या नहीं कराए, आपने बच्चों की पढ़ाई अच्छी की या नहीं की, इससे देश आगे बढ़ेगा। लेकिन स्कूलों के ऊपर गंदी राजनीति नहीं होनी चाहिए। जो माननीय गृह मंत्री ने बोला है दिल्ली की शिक्षा व्यवस्था के ऊपर, स्कूल खराब हैं, ये है वो है, बच्चों की पढ़ाई खराब है, आज पूरी देश नहीं पूरी दुनिया के अंदर दिल्ली की शिक्षा व्यवस्था की तारीफ हो रही है। अगर शिक्षा व्यवस्था अच्छी होती है इससे तो देश आगे बढ़ेगा ना। तो जब अगर अच्छा काम हो रहा है, कहीं पे भी अच्छा काम हो रहा है, चाहे कोई भी सरकार कर रही है, उसको इस तरह से गंदी राजनीति के बीच में लाना देश के लिए अच्छी बात नहीं है। मैं आज अमित शाह जी को आमंत्रण देता हूं कि आप समय बताइए, मैं अपने सारे अपॉइंटमेंट्स कैंसिल करके मैं आता हूं आपके पास, आपको लेके चलता हूं, दिल्ली के स्कूलों में लेके चलता हूं। आप बताइए कौन से स्कूल में चलना चाहेंगे, मैं आपको लेके चलता हूं और दिल्ली के स्कूल दिखाता हूं। हम ये नहीं कर रहे सब कुछ अच्छा हो गया, हम ये नहीं कह रहे, अभी बहुत कुछ करना बाकी है, लेकिन बहुत कुछ अच्छा हुआ है पिछले पांच साल के अंदर। सत्तर साल के अंदर जो गंद खिड़ा खिड़ा इन्होंने करा कर रखा था, उसको साफ करने की कोशिश की है हम लोगों ने। स्कूल बहुत अच्छे हुए हैं, अभी बहुत कुछ करना बाकी है, लेकिन बहुत अच्छे हुए हैं और ये हम लोगों ने नहीं किए। मैं अमित शाह जी को कहना चाहता हूं, सोलह लाख बच्चे जो दिल्ली के सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं, आज ये उन लोगों की मेहनत का नतीजा है कि दिल्ली के स्कूल अच्छे हो रहे हैं। इन सोलह लाख बच्चों के पेरेंट्स, उनकी मेहनत का नतीजा है कि आज स्कूल अच्छे हो रहे हैं। आज दिल्ली के अंदर जो साठ पैंसठ हजार टीचर्स काम कर रहे हैं, उनकी मेहनत का नतीजा है कि ये स्कूल अच्छे हो रहे हैं। जो प्रिंसिपल्स काम कर रहे हैं, उनका नतीजा है। मैं अमित शाह जी को कहना चाह रहा हूं कि आपके इन बयानों की वजह से उन सोलह लाख बच्चों का अपमान हुआ है, उन पैंसठ हजार टीचर्स का अपमान हुआ है, उन सोलह लाख बच्चों के पेरेंट्स का अपमान हुआ है। इन सोलह लाख बच्चों के पेरेंट्स ने मेहनत की थी, इन बच्चों ने मेहनत की थी, तब दिल्ली के बारहवीं क्लास के छियानवे परसेंट नतीजे आए थे।
आपको हमसे प्रॉब्लम है, आप हमें गाली दे दे लीजिए, केजरीवाल को गाली दे दीजिए, मनीष सिसोदिया को गाली दे लीजिए, आम आदमी पार्टी को गाली दे लीजिए, आपको जो करना है आप गाली दे लीजिए। दिल्ली के 16 लाख बच्चों की मेहनत और उनके पेरेंट्स की मेहनत को गाली मत दीजिए, हमारे टीचर्स की मेहनत को गाली मत दीजिए। 96 परसेंट नतीजे जब आए थे हमारी बारहवीं क्लास के बच्चों के 96 परसेंट बच्चे जब पास हुए थे, वो केजरीवाल ने मेहनत नहीं की थी, मनीष सिसोदिया ने मेहनत नहीं की थी, हमारे बच्चों ने मेहनत की थी। रात रात भर हमारे बच्चों के पेरेंट्स जागे थे अपने बच्चों के साथ, टीचर्स ने मेहनत की थी, प्रिंसिपल्स ने मेहनत की थी। आप उनका मजाक उड़ा रहे हो। हमारे स्कूलों में 320 से ज्यादा बच्चे जेई एंट्रेंस क्लियर किया है उन्होंने, इंजीनियर 400 400 से ज्यादा बच्चों ने इंजीनियरिंग का एग्जाम, आईआईटी का, मैं आईआईटी से हूं, आईआईटी का एग्जाम क्लियर किया उन बच्चों ने। आईआईटी का एग्जाम क्लियर करना आसान नहीं होता। उन बच्चों की मेहनत का मजाक उड़ा रहे हो आप, उन बच्चों के पेरेंट्स की मेहनत का मजाक उड़ा रहे हो आप। मैं उनसे कहना चाहता हूं आपको, अमित शाह जी, आपको क्या पता शिक्षा होती क्या है। इस शिक्षा को आप अपनी गंदी राजनीति का हिस्सा मत बनाइए। आप लोगों की इतनी राज्यों में सरकारें हैं, केंद्र में सरकार है, एक स्कूल, एक स्कूल दिखा दीजिए जो आपने ठीक कराओ पूरे देश के अंदर, एक स्कूल दिखा दो जो आपने ठीक कराओ। और मैं आज आपको आमंत्रित कर रहा हूं, चलिए मेरे साथ सरकारी स्कूलों के अंदर चलिए। सुबह से शाम तक आप इतना नेगेटिविटी नेगेटिविटी के बीच में जीते हैं। मैं आपको हमारे कॉन्फिडेंट बच्चों से मिलवाऊंगा, वो आपको थोड़ी पॉजिटिव एनर्जी देंगे। मैं आपको हमारे प्राउड पेरेंट्स से मिलवाऊंगा, मैं अपने प्राउड टीचर्स से आपको मिलवाऊंगा, वो आपको थोड़ी पॉजिटिविटी देंगे, अच्छा लगेगा आपको। आइए हमारे साथ। मैं सभी बच्चों से पूछना चाहता हूँ, दिल्ली के जितने बच्चे हैं, 16 लाख बच्चे, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि जब आपने कल टीवी के ऊपर अपने गृह मंत्री का बयान सुना, अमित शाह जी का बयान सुना, अमित शाह जी कह रहे थे कि स्कूल खराब है, पढ़ाई खराब है, दिल्ली में पढ़ाई का बेड़ा गर्क किया। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, आपको कैसा लगा जब आपने अमित शाह जी का ये बयान सुना? मैं पेरेंट्स से, टीचर्स से पूछना चाहता हूँ कि आप इतनी मेहनत कर रहे हो, क्या आपको लगता है कि गृह मंत्री को आपकी मेहनत का इस तरह से मजाक उड़ाना चाहिए? क्या आपको लगता है कि अमित शाह जी ठीक कर रहे हैं जब वो आपकी मेहनत का मजाक उड़ा रहे हैं? पाँच साल के अंदर आपने इतनी कड़ी मेहनत करके इतना अच्छा काम किया है, मैं उन्हें कहना चाहता हूँ अमित शाह जी को, पॉजिटिव राजनीति करिए। आइए पॉजिटिव राजनीति करते हैं, शिक्षा के ऊपर पॉजिटिव राजनीति करते हैं। आप यूपी के स्कूल अच्छे करिए, आप हरियाणा के स्कूल अच्छे करिए, और यूपी हरियाणा छोड़िए, आप एमसीडी के स्कूल अच्छे कर दीजिए। दिल्ली में एमसीडी आपके पास है, एमसीडी के स्कूल अच्छे कर दीजिए और फिर आप आके कहिए चुनाव के अंदर कि केजरीवाल आओ मेरे एमसीडी के स्कूल देखो और अपने दिल्ली सरकार के स्कूल देखो। ये पॉजिटिव राजनीति है। आइए पॉजिटिव राजनीति करते हैं। इस तरह से बच्चों के, टीचर्स के और पेरेंट्स की मेहनत का मजाक उड़ाना जो पाँच साल में उन्होंने अचीव किया है, ये सही नहीं है। देश के लिए अच्छी चीज़ हो रही है, इसमें सबको साथ मिलके काम करना चाहिए। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, पाँच साल एमसीडी, पाँच साल के एमसीडी तो पिछले पंद्रह साल से एमसीडी में बीजेपी की सरकार है, आपने कभी एक स्कूल की सुध ली? पंद्रह साल, पाँच साल के अंदर, चलो आप पाँच साल से हो, पाँच साल में आपने एक भी एमसीडी के स्कूल की सुध ली? तो फिर आपका शिक्षा में इंटरेस्ट ही क्या है? आप तो केवल चुनाव के अंदर गंदी राजनीति करने के लिए आ गए हैं। तो मैं उनसे हाथ जोड़ के अपील करना चाहता हूँ कि स्कूलों पे राजनीति करिए, पर गंदी राजनीति मत करिए, अच्छी पॉजिटिव राजनीति करिए, जिससे देश का भी भला होगा, सबका भला होगा। अगर इस पे कोई क्वेश्चन है तो आप।
सर किस नेगेटिव राजनीति का जिक्र आप यहाँ पर कर रहे हैं? स्कूलों का जिक्र तो है ही, लेकिन अपनी रैलियों में जाकर जहाँ हम देख रहे हैं वहाँ पर सीएए भी बहुत बड़ा बड़ा लिखा हुआ है, तो आप किस नेगेटिव राजनीति?